हेलो बच्चों, मैं दीपिका, Rajasthan सरकार और वेदांता के सी एस आर इनिशिएटिव ई कक्षा में आपका स्वागत करती हूँ, जिसके टेक्निकल पार्टनर है मिशन ज्ञान। बच्चों, हम पढ़ रहे हैं कक्षा 10 का विज्ञान विषय का अध्याय 16, प्राकृतिक संसाधनों का संपोषित प्रबंधन। तो इस पाठ के पिछले भाग में हमने समझा था कि इन प्राकृतिक संसाधनों के प्रबंधन की क्या आवश्यकता है, यानी कि ये क्यों इतना महत्वपूर्ण विषय बन गया है। तो देखिए, हमने ये भी समझा था कि मनुष्य ने अपने स्वार्थ के लिए इन प्राकृतिक संसाधनों का बहुत ही तेजी से दोहन किया है और अब यह समय आ गया है कि हम इन प्राकृतिक संसाधनों के संपोषण के बारे में भी विचार करें। तो इसमें सबसे पहले हम समझेंगे कि किस तरह से वन एवं वन्य जीवन का संरक्षण किया जा सकता है, किस तरह से इस जैव विविधता को नष्ट होने से बचाया जा सकता है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो बच्चों, हम सभी जानते हैं कि वनों में अलग-अलग प्रजातियों के पेड़ पौधे, जीव जंतु आदि पाए जाते हैं। तो हम कह सकते हैं कि वन जैव विविधता के विशिष्ट स्थल हैं, यानी कि हॉटस्पॉट हैं, जहां पर अनेक प्रकार के पेड़ पौधे और जीव जंतु पाए जाते हैं। तो इस जैव विविधता के अंदर विभिन्न स्पीशीज की संख्या तो महत्वपूर्ण है ही, इसी के साथ साथ उनके विभिन्न स्वरूप जैसे कि जीवाणु, कवक, फर्ण, पुष्पीय पादप, कीट, पक्षी, सरीसृप आदि, ये भी बहुत महत्वपूर्ण है। स्पीशीज की संख्या के साथ साथ उन स्पीशीज का स्वरूप भी यहाँ पर महत्वपूर्ण होता है। तो जब हम बात करते हैं वंशागत जैव विविधता को संरक्षित करने की, तो ये प्राकृतिक संरक्षण के मुख्य उद्देश्यों में से एक है। यानी कि जब हमें प्रकृति का संरक्षण करना है, प्राकृतिक संरक्षण करना है, तो सबसे पहले हमें इस जैव विविधता को भी संरक्षित करना होगा। और बच्चों, प्रयोगों के आधार पर और वस्तु स्थिति के अध्ययन से हमें ये भी पता चलता है कि यदि जैव विविधता नष्ट हो जाएगी तो पारिस्थितिकी स्थायित्व भी समाप्त हो जाएगा, पारिस्थितिकी संतुलन भी बना नहीं रह सकता है। तो इसीलिए हमें इस जैव विविधता को नष्ट होने से बचाना है, जो हमारी वन संपदा है उसे हमें समाप्त होने से बचाना है। अब देखिए, हम बात कर रहे हैं यहाँ पर वनों के संरक्षण की। तो वनों के संरक्षण की जिम्मेदारी किसकी है? हम में से बहुत सारे लोग ये भी कह सकते हैं कि हम तो वन में जाते ही नहीं हैं, तो उनके संरक्षण की हमें क्या आवश्यकता है। तो यहाँ पर बात आती है कि वनों के असली दावेदार कौन है, यानी कि उनके स्टेक होल्डर्स कौन है। तो इसी के बारे में हम चर्चा करेंगे कि कौन वनों से उत्पाद प्राप्त कर रहा है और इन वन संरक्षण की जिम्मेदारी किसकी बनती है। तो देखिए, स्टेक होल्डर या दावेदार यहाँ पर कौन है? तो हम सभी विभिन्न वन उत्पादों का उपयोग करते हैं। हम वनों में रहते तो नहीं हैं, लेकिन वन से प्राप्त होने वाले बहुत सारे उत्पादों का हम उपयोग करते हैं। परंतु वन संसाधनों पर हमारी निर्भरता में अंतर है। कुछ लोगों के पास इसके लिए कोई विकल्प नहीं है, वे वनों में ही रहते हैं और उनसे ही उत्पाद प्राप्त करते हैं, जबकि कुछ लोगों के पास इसके लिए विकल्प उपलब्ध होते हैं। तो जब हम वन संरक्षण की बात सोचते हैं तो हमें यह भी सोचना होगा कि इसके दावेदार कौन है, यानी कि स्टेक होल्डर यहाँ पर कौन है। तो देखिए अलग अलग लोग इसके दावेदार हो सकते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं कि वनों के अंदर और इनके निकट रहने वाले लोग, तो ये अपनी अनेक आवश्यकताओं के लिए वनों पर निर्भर रहते हैं। और नेक्स्ट हो सकते हैं कि सरकार का जो वन विभाग है, जिसके पास में वनों का स्वामित्व है और वो इन वनों से प्राप्त होने वाले संसाधनों का नियंत्रण करते हैं। इसी के साथ साथ जो उद्योगपति हैं, जो विभिन्न प्रकार के कच्चे माल के लिए इन वनों पर निर्भर रहते हैं, तो उद्योगपति जो तेंदुपत्ती का उपयोग बीड़ी बनाने से लेकर कागज मिल तक विभिन्न उत्पादों के लिए इन वनों पर निर्भर रहते हैं, परंतु वे वनों के किसी भी एक क्षेत्र पर निर्भर नहीं करते हैं। ये वन उत्पादों का प्रयोग तो कर रहे हैं, लेकिन ये वन के किसी एक विशेष क्षेत्र पर निर्भर नहीं रहते हैं। या फिर जो वन्य जीवन एवं प्रकृति प्रेमी है, जो इस वन से कुछ भी प्राप्त नहीं कर रहे हैं, कोई भी लाभ प्राप्त नहीं कर रहे हैं, लेकिन वे प्रकृति का संरक्षण इसकी आद्य अवस्था में ही करना चाहते हैं। ये मानते हैं कि प्रकृति के साथ में हमें कोई भी छेड़छाड़ नहीं करनी है, प्रकृति अपने जिस मूल स्वरूप में थी उसी स्वरूप में ही इसको संरक्षित किया जाए। तो ये सभी जो हैं वो इन वनों के दावेदार हो सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर प्रत्येक समूह की वन आवश्यकताएं भिन्न भिन्न है। जो उद्योगपति हैं उन्हें अपने उद्योगों के लिए कच्चा माल चाहिए, जबकि जो स्थानीय निवासी हैं वो अपनी दैनिक आवश्यकताओं की पूर्ति इन वनों से करते हैं। तो सभी की आवश्यकताएं यहाँ पर अलग-अलग है। जो स्थानीय निवासी हैं वो ईंधन के लिए जलाऊ लकड़ी, छोटी लकड़ियां एवं छाजन की काफी मात्रा की उन्हें आवश्यकता होती है। अपनी झोपड़ियों को बनाने के लिए या लकड़ी को जलाने के लिए ईंधन के रूप में उन्हें इन वनों से प्राप्त उत्पादों की आवश्यकता होती है। इसी तरह से बांस का उपयोग झोपड़ी बनाने, भोजन एकत्र करने और भंडारण के लिए होता है। खेती के औजार, मछली पकड़ने एवं शिकार के औजार मुख्यतः लकड़ी के बने होते हैं, तो वो जंगलों से प्राप्त लकड़ी का उपयोग इसके लिए करते हैं। तो इसके अतिरिक्त वन, मछली पकड़ने एवं शिकार स्थल भी होते हैं। वनों में जो जलाशय बने हुए हैं वहां से ये मछली पकड़ते हैं और ये शिकार स्थल भी होते हैं, क्योंकि जो भी वन्य जीव हैं वो इन जलाशयों पर पानी पीने के लिए आते हैं, तो इसीलिए यहाँ पर शिकार भी उन्हें आसानी से मिल जाता है। आगे बढ़ते हैं। विभिन्न व्यक्ति फल, नट्स और औषधि एकत्र करने के साथ-साथ अपने पशुओं को वन में चराते हैं अथवा उनका चारा वनों से एकत्र करते हैं। तो इस तरह से जो पालतू पशु हैं उनके चारे के लिए भी ये लोग वनों पर निर्भर रहते हैं। अंग्रेजों के भारत आने से पहले लोग इन्हीं वनों में शताब्दियों से रह रहे थे। पुराने समय में ये जो वनों के आसपास का क्षेत्र है यहीं पर ही ये लोग निवास करते थे।
अंग्रेजों ने वनों का नियंत्रण अपने हाथ में ले लिया और ये जो निवासी हैं उन्हें वनों के एक सीमित क्षेत्र पर ही रहने के लिए मजबूर किया गया। उनसे पहले यहाँ के मूल निवासियों ने ऐसी विधियों का विकास किया जिससे संपोषण भी होता रहे। ये जो वनों के स्थानीय निवासी थे ये ऐसी विधियां भी विकसित करते थे जिससे वो वनों से प्राप्त उत्पादों को उपयोग में तो लेते थे, लेकिन साथ ही साथ वनों का संपोषण भी होता रहता था। लेकिन अंग्रेजों के आने के बाद ये व्यवस्था समाप्त हो गई। उन्होंने वनों के जो मूल निवासी थे उन्हें वहां से हटा दिया। अंग्रेजों ने न केवल वनों पर आधिपत्य जमाया बल्कि अपने स्वार्थ के लिए उनका निर्ममता से दोहन भी किया। इन्होंने अपने स्वार्थ के लिए इन वनों का तेजी से दोहन भी किया। स्वतंत्रता के बाद वन विभाग ने अंग्रेजों से वनों का नियंत्रण तो अपने हाथों में ले लिया। जब भारत आजाद हो गया तो वन विभाग ने अंग्रेजों से ये वनों का नियंत्रण अपने हाथ में ले लिया, परंतु प्रबंधन व्यवहार में स्थानीय लोगों की आवश्यकताओं एवं ज्ञान की उपेक्षा होती रही। वन विभाग ने भी इस कार्य में कोई रुचि नहीं दिखाई कि वन प्रबंधन में स्थानीय लोगों को भी शामिल किया जाए। इन्होंने भी इस वन प्रबंधन में लोगों की आवश्यकताओं और ज्ञान की उपेक्षा की। अतः वनों के बहुत बड़े क्षेत्र में एक ही प्रकार के वृक्षों जैसे कि पाइन, चीड़, टीक अथवा यूकेलिप्टस के वनों में परिवर्तित हो गए, क्योंकि स्थानीय ज्ञान की यहाँ पर उपेक्षा की गई, तो इसीलिए वनों के अंदर जो थे वो एक ही प्रकार के वृक्ष विकसित हो गए। तो इसके क्या-क्या नुकसान हुए यहाँ पर? इन वृक्षों को उगाने के लिए सर्वप्रथम सारे क्षेत्र के अन्य सभी पौधों को हटा दिया गया, जिससे इस क्षेत्र की जैव विविधता बड़े स्तर पर नष्ट हो गई। इन पेड़ों को उगाने के लिए जो बाकी सारे पौधे थे उन्हें हटा दिया, बहुत बड़े स्थान पर जैव विविधता यहाँ पर नष्ट हो गई। स्थानीय लोगों की विभिन्न आवश्यकताओं जैसे कि पशुओं के लिए चारा, औषधि के लिए वनस्पति, फल एवं नट इत्यादि की आपूर्ति भी नहीं हो सकी। तो इससे फायदा किसको मिला? इस प्रकार के रोपण से उद्योगों को लाभ मिला, जो वन विभाग के लिए भी राजस्व का मुख्य स्रोत बन गए। ये जो पौधे इन्होंने लगाए लकड़ी के लिए यूकेलिप्टस, चीड़ आदि के, तो इससे इन उद्योगों को तो फायदा मिला और सरकार को क्या फायदा मिला कि सरकार को आय प्राप्त होने लगी, ये राजस्व का मुख्य स्रोत बन गए। लेकिन स्थानीय लोगों को नुकसान हुआ, उन्हें लकड़ियां उपलब्ध नहीं हो पाई। इसी के साथ साथ उन्हें औषधि हेतु वनस्पति, अपने पशुओं के लिए चारा उपलब्ध नहीं हो पाया। तो इस तरह से उनके लिए समस्या उत्पन्न हो गई, जबकि सरकार को और उद्योगपतियों को इससे अधिक फायदा हुआ। अनेक उद्योग वन उत्पादों पर निर्भर करते हैं, जैसे कि टिम्बर, कागज, लाख तथा खेल के सामान। ये सभी जो उद्योग हैं इनमें कच्चे माल के रूप में वन उत्पादों का उपयोग किया जाता है। तो उद्योग इन वनों को अपनी फैक्ट्री के लिए कच्चे माल का स्रोत मात्र ही मानते हैं। उद्योगों को इस बात में कोई रुचि नहीं होती है कि हम वनों को कितना नुकसान पहुँचा रहे हैं। वे केवल वनों को कच्चे माल का स्रोत ही मानते हैं। निहित स्वार्थ से लोगों का एक बड़ा वर्ग सरकार से उद्योगों के लिए कच्चे माल को बहुत कम मूल्य पर प्राप्त करने में लगा रहता है। उनका लक्ष्य क्या रहता है कि हम इस कच्चे माल को सरकार से कम से कम मूल्य पर प्राप्त कर सकें, क्योंकि स्थानीय निवासियों की अपेक्षा इन व्यक्तियों की पहुँच सरकार में काफी ऊपर तक होती है। जो प्रभावशाली लोग हैं उनकी पहुँच काफी ऊपर तक होती है, तो इसलिए उन्हें उस क्षेत्र के संपोषित विकास में कोई रुचि नहीं होती है। उन्हें इस बात से कोई लेना देना नहीं होता है कि वनों को कितना नुकसान पहुंचा रहा, पहुँच रहा है या पर्यावरण को कितना नुकसान पहुँच रहा है। वे केवल अपने स्वार्थ से ही मतलब रखते हैं। आगे बढ़ते हैं। उदाहरण के लिए किसी वन के टीक के सभी वृक्षों को काटने के बाद वे दूरस्थ वनों से टीक प्राप्त करने लगेंगे। जब एक स्थान पर उनके लिए कच्चा माल उपलब्ध नहीं होगा तो वो दूसरे स्थान से कच्चा माल प्राप्त करने लगेंगे और उन्हें इस बात से कोई मतलब नहीं है कि वे इनका इष्टतम उपयोग सुनिश्चित करें, जिससे कि वह आगे आने वाली पीढ़ियों को भी उपलब्ध हो सके। उन्हें संपोषित विकास में कोई रुचि नहीं होती है, उन्हें केवल अपने उद्योगों के लिए कच्चा माल प्राप्त करना होता है। यदि एक क्षेत्र पर उपलब्ध नहीं है तो वो दूसरे क्षेत्र से कच्चा माल प्राप्त कर लेते हैं। उन्हें इस बात से कोई मतलब नहीं है कि ये आगे आने वाली पीढ़ी को उपलब्ध होगा या नहीं होगा। फिर भी प्रकृति, वन्य जीवन प्रेमी एवं स्थानीय निवासी परंपरा अनुसार वनों के संरक्षण का प्रयास करते हैं। जो वन और वन्य जीव प्रेमी है, प्रकृति प्रेमी है या फिर जो स्थानीय निवासी हैं, ये अपनी परंपराओं के अनुसार वनों का संरक्षण का प्रयास करते हैं। आगे बढ़ते हैं। जैसे कि Rajasthan के विश्नोई समाज के लिए वन एवं वन्य प्राणी संरक्षण उनके धार्मिक अनुष्ठान का भाग बन गया है। विश्नोई समाज के लोग हैं वो वृक्षों की पूजा करते हैं और वन संरक्षण को वो अपने धार्मिक अनुष्ठान के साथ में जोड़ते हैं। वो इसे धार्मिक भावना के साथ में जोड़ते हैं कि हमें वृक्षों की कटाई नहीं करनी चाहिए। भारत सरकार ने पिछले दिनों जीव संरक्षण हेतु अमृता देवी विश्नोई राष्ट्रीय पुरस्कार की व्यवस्था की है। तो ये वन्य वन और वन्य जीव संरक्षण के क्षेत्र में दिया जाने वाला पुरस्कार है। कौन सा है? अमृता देवी विश्नोई राष्ट्रीय पुरस्कार। कौन थी अमृता देवी? यह पुरस्कार अमृता देवी विश्नोई की स्मृति में दिया जाता है, जिन्होंने 1731 में Rajasthan के जोधपुर के पास खेजड़ाली गाँव में खेजड़ी वृक्षों को बचाने हेतु तीन लोगों के साथ में बलिदान दिया। इन्होंने वृक्षों की कटाई का विरोध किया और जब वृक्षों की कटाई की जा रही थी तो वृक्षों के साथ ही इन्होंने अपना बलिदान दे दिया। आगे बढ़ते हैं तो नेक्स्ट बात है कि वनों के परंपरागत उपयोग के तरीकों के विरुद्ध पूर्वाग्रह का कोई ठोस आधार नहीं है। देखिए, सरकार ये मानती है कि जो स्थानीय निवासी हैं वो इन वनों को नुकसान पहुंचाते हैं, लेकिन इस पूर्वाग्रह का कोई ठोस आधार नहीं है। देखिए, उदाहरण के लिए हम बात करें कि विशाल हिमालय का जो राष्ट्रीय उद्यान है, इसके सुरक्षित क्षेत्र में अल्पाइन के वन है। जो हिमालय राष्ट्रीय उद्यान है, यहाँ पर कौन से वन है? अल्पाइन के वन है। जो भेड़ों के चरागाह थे, जो भेड़ों को चराने वाले लोग थे, वो अपनी भेड़ों को यहाँ पर चराने के लिए ले जाते थे। घुमंतु जो खाना बदोश चरवाहे थे, ये प्रत्येक वर्ष ग्रीष्म काल में अपनी भेड़ें घाटी से इस क्षेत्र में चलाने के लिए ले जाते थे। लेकिन इस राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना के बाद इस परंपरा को रोक दिया गया, क्योंकि जो राष्ट्रीय उद्यान है वहाँ पर किसी भी पालतू पशु को चराना निषेध होता है, तो सरकार ने इस परंपरा को बंद कर दिया। और अब यह देखा गया कि यहाँ पर जो घास उगती है, पहले तो वो बहुत लंबी हो जाती है और फिर लंबाई के कारण जमीन पर गिर जाती है, जिससे नई घास की वृद्धि रुक जाती है। तो संरक्षित क्षेत्रों में स्थानीय निवासियों को बलपूर्वक रोकने की प्रबंधन नीति संभवतः लंबे समय तक सफल नहीं हो पाई है। तो हम यहाँ पर कह सकते हैं कि वनों को जो भी क्षति हो रही है उसके लिए केवल स्थानीय निवासियों को ही उत्तरदायी ठहराना ठीक नहीं है। जब स्थानीय निवासियों को यहाँ से दूर हटा दिया गया तो भी वनों की वृद्धि रुक गई, क्योंकि जो स्थानीय निवासी होते हैं उन्हें ये अनुभव होता है कि किस तरह से वनों का संरक्षण किया जा सकता है, क्योंकि वे काफी लंबे समय से इन वन संसाधनों का उपयोग करते आ रहे हैं और साथ ही साथ इनके संपोषित प्रबंधन की व्यवस्था भी वे करते हैं। नेक्स्ट है कि हम अपनी औद्योगिक आवश्यकताओं एवं विकास परियोजनाओं जैसे कि सड़क एवं बांध निर्माण से वनों के विनाश अथवा इसको होने वाली क्षति से आंखें नहीं मूंद सकते हैं। हम ये बात कह रहे हैं कि स्थानीय निवासी वनों को नुकसान पहुंचा रहे हैं, लेकिन जो बड़ी-बड़ी परियोजनाएं हैं जैसे कि सड़क और बांध निर्माण, उनसे भी वनों का विनाश होता है और इस बात को भी हम नकार नहीं सकते हैं। इसी के साथ साथ इन संरक्षित क्षेत्रों में पर्यटकों के द्वारा अथवा उनकी सुविधा के लिए की गई व्यवस्था के द्वारा भी वनों को क्षति पहुंचती है। जो राष्ट्रीय उद्यान है, अभ्यारण्य है, तो ये जो संरक्षित क्षेत्र है इनमें पर्यटकों को घूमने के लिए जो व्यवस्था की जाती है उससे भी वनों को क्षति पहुंचती है। वनों की प्राकृतिक छवि में मनुष्य का हस्तक्षेप बहुत अधिक है, तो इसीलिए हमें क्या करना है, इसे नियंत्रित करना होगा। इस हस्तक्षेप की प्रकृति और सीमा को हमें नियंत्रित करना होगा। मनुष्य इन प्राकृतिक संसाधनों के साथ में बहुत अधिक हस्तक्षेप कर रहा है, बहुत अधिक छेड़छाड़ कर रहा है, तो इसे हमें नियंत्रित करना होगा। तो हमें इन वन संसाधनों का उपयोग कुछ इस तरह से करना होगा जो पर्यावरण एवं विकास दोनों के हित में हो, यानी कि पर्यावरण भी सुरक्षित रहे और विकास भी होता रहे। अर्थात जब पर्यावरण अथवा वन संरक्षित किए जाएं तो उनके सुनियोजित उपयोग का लाभ स्थानीय निवासियों को भी मिलना चाहिए। तो ये जो व्यवस्था है ये विकेंद्रीकरण की एक ऐसी व्यवस्था है जिसमें आर्थिक विकास एवं पारिस्थितिकी संरक्षण दोनों साथ-साथ चल सकते हैं, यानी कि हम आर्थिक विकास तो कर ही रहे हैं, इसी के साथ साथ में हम पारिस्थितिकी के साथ में संतुलन भी बनाए रख रहे हैं, हम पर्यावरण को भी नुकसान नहीं पहुँचा रहे हैं। हमें अपनी आर्थिक एवं सामाजिक विकास की आपूर्ति हेतु इन संसाधनों का सावधानी पूर्वक उपयोग करना चाहिए। हमारा आर्थिक विकास भी होता रहे और सामाजिक विकास भी होता रहे, तो इसके लिए हमें इन संसाधनों का सावधानी पूर्वक और विवेकपूर्ण तरीके से उपयोग करना चाहिए। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट बात करें हम संपोषित प्रबंधन की। अभी हमने बात की कि इन प्राकृतिक संसाधनों का संपोषित प्रबंधन करना आवश्यक है, तो ये संपोषित प्रबंधन हम किस प्रकार से कर सकते हैं। तो देखिए, सभी दावेदारों के लक्ष्य वन प्रबंधन के संदर्भ में भिन्न भिन्न हैं। अभी हमने बात की कि उद्योगपतियों के लक्ष्य कुछ और हैं, स्थानीय निवासियों के लक्ष्य कुछ और हैं और प्रकृति प्रेमी के लक्ष्य कुछ और हैं। तो देखिए, उद्योगों को वन संपदा अधिकतर बाजार मूल्य से बहुत कम मूल्य पर उपलब्ध कराई जाती है, जबकि स्थानीय निवासियों को उनसे वंचित रखा जाता है। जो बड़े-बड़े उद्योगपति हैं, प्रभावशाली लोग हैं, वो इन वन उत्पादों को बहुत ही कम मूल्य पर प्राप्त कर लेते हैं, जबकि जो स्थानीय निवासी हैं वो इनसे वंचित रह जाते हैं। तो जो चिपको आंदोलन है, ये स्थानीय निवासियों को वनों से अलग करने की नीति का ही परिणाम है। क्या है ये चिपको आंदोलन? देखिए, यह आंदोलन 1970 के प्रारंभिक दशक में हिमालय की जो ऊंची पर्वत श्रृंखला थी, वहां पर गढ़वाल के रैनी नामक गांव में एक घटना से प्रारंभ हुआ था। कब प्रारंभ हुआ था ये? 1970 के प्रारंभिक दशक में। क्या हुआ था इसमें कि यह विवाद लकड़ी के ठेकेदार और स्थानीय लोगों के बीच में प्रारंभ हुआ था, क्योंकि जो गांव के समीप वृक्ष काट थे उनके काटने का अधिकार उसे दे दिया गया था। गांव के समीप में जो वृक्ष लगे हुए थे वो वृक्ष काटने का अधिकार उस ठेकेदार को दे दिया गया था। तो एक निश्चित दिन ठेकेदार के आदमी वृक्षों को काटने के लिए वहां पर आए और उस समय गांव के पुरुष वहां पर नहीं थे, तो महिलाएं ही इसके लिए आगे आई। बिना किसी डर के वहां की महिलाएं फौरन वहां पहुंच गई और उन्होंने पेड़ों को अपनी बाहों में भरकर, यानी कि पेड़ों से वो इस तरह से चिपक गई और ठेकेदार के आदमियों को वृक्ष काटने से रोका। उन्होंने कहा कि यदि तुम्हें वृक्ष काटने हैं तो इन वृक्षों के साथ साथ तुम्हें हमें भी काटना होगा। अंततः ठेकेदार को अपना काम वहां पर बंद करना पड़ा। तो प्राकृतिक संसाधनों के नियंत्रण की इस प्रतियोगिता में पुनः पूर्ति होने वाले इन संसाधनों का संरक्षण अंतर्निहित है, यानी कि जो स्थानीय निवासी थे वो तो क्या करते हैं, यहाँ से कुछ थोड़े बहुत ही उत्पाद प्राप्त करते हैं, जबकि ठेकेदार क्या कर रहा था, सारे वृक्षों को एक साथ ही काट रहा था। तो इस प्रतियोगिता में पुनः पूर्ति होने वाले संसाधनों का संरक्षण भी अंतर्निहित है। इन लोगों ने इन वृक्षों को बचाया, इनका संरक्षण किया और साथ ही साथ में क्या होता है, ये जो स्थानीय निवासी हैं ये जब इनका उपयोग करते हैं तो इनकी पुनः पूर्ति भी इसमें होती रहती है।
यदि मान लीजिए लकड़ी के ठेकेदार ने उस क्षेत्र के सारे वृक्षों को काटकर गिरा दिया होता तो वो जो क्षेत्र था वो सदा के लिए वृक्षहीन हो जाता। जबकि जो स्थानीय निवासी होते हैं ये क्या करते हैं, ये वृक्षों के ऊपर चढ़कर कुछ शाखाएँ एवं पत्तियाँ ही काटते हैं, जिससे समय के साथ साथ उनका पुनर्पूरण भी होता रहता है। वृक्षों की केवल शाखाएँ उपयोग में लेते हैं या पत्तियाँ उपयोग में लेते हैं तो पत्तियाँ नहीं आ जाती हैं, शाखाएँ भी नहीं आ जाती है, तो ये पुनः पूरित होते रहते हैं। जबकि जो ठेकेदार था वो क्या कर रहा था, सभी वृक्षों की कटाई एक साथ कर रहा था, इससे कि वो क्षेत्र जो है वो सदा के लिए वृक्षहीन हो जाता। तो चिपको आंदोलन बहुत तेजी से बहुत से समुदायों में फैल गया और जनसंचार ने भी इसमें योगदान दिया और सरकार को यह सोचने पर मजबूर कर दिया कि ये वन किसके हैं, क्या ये वन सरकार के हैं, ठेकेदार के हैं अथवा स्थानीय निवासियों के हैं। वन संसाधनों के समुचित उपयोग के लिए प्राथमिकता तय करने के लिए सरकार को पुनर्विचार करने के लिए मजबूर कर दिया। किसने? इस चिपको आंदोलन ने सरकार को वापस ये सोचने की जरूरत पड़ी कि आखिर ये वन किसके हैं और इन पर किसका नियंत्रण होना चाहिए। तो अनुभव ने भी लोगों को सिखा दिया कि वनों के विनाश से वन की उपलब्धता प्रभावित होने के साथ साथ मिट्टी की गुणवत्ता और जल स्रोत भी प्रभावित होते हैं। वनों की उपलब्धता तो प्रभावित होती ही है, इसी के साथ साथ मिट्टी की गुणवत्ता और जल स्रोतों पर भी प्रभाव पड़ता है। तो स्थानीय लोगों की भागीदारी से निश्चित रूप से वनों के प्रबंधन की दक्षता बढ़ती है। अभी हमने बहुत सारे ऐसे उदाहरण देखे जिसमें हमने ये पाया कि जो स्थानीय निवासी हैं उनके अनुभवों को यदि हम उपयोग में लें तो वनों के जो प्रबंधन है उसकी दक्षता को बढ़ाया जा सकता है। तो स्थानीय लोगों को किस तरह से इन वन प्रबंधन में भागीदारी देकर इन वनों का विकास अच्छी तरह से किया जा सकता है, उसका एक उदाहरण हम यहाँ पर समझते हैं। तो 1972 में पश्चिम बंगाल वन विभाग को प्रदेश के दक्षिण पश्चिम जिलों में नष्ट हुए साल के वनों को पुनः पूरण करने की अपनी योजना के असफल होने के कारणों का पता लगा। पश्चिमी बंगाल का जो वन विभाग था उसने क्षेत्र के दक्षिण पश्चिमी जिलों में जो साल के वन नष्ट हो गए थे उनको पुनः पूरित करने के लिए एक योजना चलाई थी, लेकिन वह असफल हो गई थी। तो इसके कारणों का उन्होंने पता लगाया। तो क्या कारण मिले उन्हें कि पुलिस की कार्रवाई से स्थानीय लोग और प्रशासन में बहुत अधिक दूरी हो गई थी, जिसके फलस्वरूप वन कर्मचारियों और ग्रामवासियों में अक्सर लड़ाई झगड़े होने लगे और इन्हीं झगड़ों ने नक्सली जैसे हिंसक आंदोलनों को बढ़ावा दिया। पुलिस की कार्रवाई से लोग परेशान हो गए थे क्योंकि उन्हें वनों की योजनाओं के अंदर कोई भागीदारी नहीं मिल रही थी। तो वन विभाग के कर्मचारियों और स्थानीय निवासियों में अक्सर लड़ाई झगड़े होने लगे और उनमें असंतोष व्याप्त हो गया। तो इसके लिए वन विभाग ने क्या किया?
अतः वन विभाग ने अपनी नीति में बदलाव कर दिया तथा मिदनापुर के अराबाड़ी वन क्षेत्र में एक योजना प्रारंभ की। वहां पर वन विभाग के एक दूरदर्शी अधिकारी कौन थे? ए के बनर्जी। इन्होंने ग्रामीणों को अपनी योजनाओं में शामिल किया, जो स्थानीय निवासी थे उन्हें इस योजना में शामिल किया और उनके सहयोग से बुरी तरह से क्षतिग्रस्त साल के वन के बारह सौ बहत्तर हेक्टेयर वन क्षेत्र का संरक्षण किया। स्थानीय लोगों को भी इन्होंने इसमें शामिल किया। तो इसके बदले में निवासियों को क्षेत्र की देखभाल की जिम्मेदारी के लिए रोजगार मिला, उन्हें रोजगार भी यहाँ से प्राप्त हुआ और इसी के साथ-साथ उन्हें वहाँ से उपज की 25% के उपयोग का अधिकार भी मिला और बहुत कम मूल्य पर ईंधन के लिए लकड़ी और पशुओं को चराने की अनुमति भी दी गई, यानी कि उनकी भी इस योजना में भागीदारी सुनिश्चित की गई। तो स्थानीय समुदाय की सहमति एवं सक्रिय भागीदारी से 1983 तक अराबाड़ी का साल वन समृद्ध हो गया तथा पहले बेकार कहे जाने वाले इस वन का मूल्य 12.5 करोड़ आंका गया। यानी कि पहले ये जो क्षेत्र था ये इस पर पूरे साल के वन नष्ट हो गए थे, लेकिन जब स्थानीय लोगों ने इसमें अपनी भागीदारी निभाई तो ये साल वन क्षेत्र वापस से समृद्ध हो गया और इसका मूल्य भी बढ़ गया। तो यहाँ पर इस बात को हम अच्छे से समझ चुके हैं कि यदि स्थानीय लोगों के अनुभव को इन योजनाओं में शामिल किया जाए तो इन वनों का प्रबंधन बहुत ही अच्छे तरीके से किया जा सकता है। तो बच्चों, यहाँ पर हमारा ये भाग कंप्लीट हो गया है। अब कर लेते हैं हम इस भाग से संबंधित कुछ प्रश्न जो कि हमारी पाठ्य पुस्तिका में दिए गए हैं। तो पहला प्रश्न हमें यहाँ पर दिया है कि हमें वन एवं वन्य जीवन का संरक्षण क्यों करना चाहिए। तो देखिए, जैव विविधता को यदि हमें बचाना है तो हमें वनों का संरक्षण करना बहुत ही आवश्यक है। तो क्या लिखेंगे हम कि हमें जैव विविधता को संरक्षित करने के लिए वनों और वन्य जीवों का संरक्षण करना चाहिए ताकि पारिस्थितिकी स्थिरता बनी रहे, पर्यावरण में संतुलन बना रहे। वनों से हमें विभिन्न उद्योगों के लिए कच्चा माल, लकड़ी, औषधियाँ, गोंद, रेजिन आदि उपलब्ध होते हैं। वन और वन्य जीवन के उचित प्रबंधन के बिना मिट्टी की गुणवत्ता, जल स्रोत और वर्षा की मात्रा भी प्रभावित होती है। तो वन और वन्य जीवन के बिना मनुष्य के लिए जीवन असंभव हो जाएगा। तो इसीलिए हमें इन वन और वन्य जीवन का प्रबंधन करना आवश्यक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। आगे पूछा है संरक्षण के लिए कुछ उपाय सुझाइए। तो वनों के संरक्षण के लिए हम क्या-क्या उपाय कर सकते हैं? तो देखिए, वृक्षों की कटाई का हमें विरोध करना है, वृक्षों को बचाना है, तो हमें इसमें अपनी भागीदारी दिखानी चाहिए। इसके अलावा वृक्षारोपण की दर को बढ़ाया जाना चाहिए, हमें अधिक से अधिक वृक्षारोपण करना चाहिए। उद्योगों की वनों पर निर्भरता को कम किया जाना चाहिए, क्योंकि उद्योग अपने कच्चे माल के लिए इन वनों पर निर्भर रहते हैं और बहुत तेजी से इन वनों का दोहन करते हैं, तो उद्योगों की इन वनों पर निर्भरता को भी कम किया जाना चाहिए।
स्थानीय निवासियों की वन संरक्षण योजनाओं में भागीदारी बढ़ानी चाहिए। अभी भी हमने समझा कि स्थानीय निवासियों को भी वन संरक्षण की योजनाओं में शामिल किया जाना चाहिए ताकि इन वन संरक्षण की जो प्रक्रिया है उसमें तेजी लाई जा सके, बहुत अच्छे से इन वनों का प्रबंधन किया जा सके। तो बच्चों, यहाँ पर हमारा ये भाग कंप्लीट हो गया है। मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो में हमने जो भी बातें की है वो आपने अच्छे से समझी होगी और अपनी कॉपी में नोट भी कर ली होगी। तो मिलेंगे हम अगले वीडियो में इस पार्ट के अगले भाग के साथ। तब तक आप पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। धन्यवाद।